राष्ट्रपिता mahatma gandhi की 150वीं जयंती पर आज पूरा राष्ट्र उन्हें याद कर रहा है। उन्हें मोहनदास करमचंद गांधी और बापू भी कहा जाता है। गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर 1870 को गुजरात के पोरबंदर में हुआ था। दक्षिण अफ्रीका में अंग्रेजी हुकूमत के खिलाफ उनकी कामयाबी ने गांधी को भारत में भी मशहूर कर दिया और वर्ष 1917 में उन्होंने चंपारण के नील किसानों पर अंग्रेज़ों के अत्याचार के खिलाफ आंदोलन शुरू किया। अंग्रेज़ों को भी उनके सामने झुकना पड़ा। आखिर 15 अगस्त 1947 को देश को आज़ादी मिली और पूरे देश ने उन्हें अपना राष्ट्रपिता माना। भारत के लोग खुश थे, लेकिन ये खुशी उस वक्त राष्ट्रीय शोक में बदल गई जब 30 जनवरी 1948 को नई दिल्ली के बिड़ला भवन में गांधी जी की गोली मारकर हत्या कर दी गई। 30 जनवरी 1948 के दिन शुरुआत गांधी जी के लिए आम दिन की तरह थी, लेकिन उन्हें नहीं पता था कि ये उनकी ज़िंदगी का आखिरी दिन भी हो सकता है। बिड़ला भवन में हर शाम 5 बजे प्रार्थना सभा का आयोजन किया जाता था। शाम के 5 बज चुके थे, प्रार्थना सभा का आयोजन होना था। गांधी जी सरदार पटेल के साथ बैठक में व्यस्त थे। तभी अचानक से सवा पाँच बजे गांधी जी की नज़र घड़ी पर गई और उन्हें याद आया कि प्रार्थना के लिए वक्त निकलता जा रहा है। बैठक समाप्त कर बापूजी आभा और मनु को कंधों पर हाथ रखकर प्रार्थना सभा में शामिल होने के लिए मंच की तरफ जा रहे थे। तभी अचानक उनके सामने नाथूराम विनायक गोडसे आ गया। गोडसे ने गांधी जी को देखकर हाथ जोड़ लिए और कहा, नमस्ते बापू। तभी मनु ने कहा, भैया सामने से हट जाओ और बापू को जाने दो, पहले से ही बहुत देर हो चुकी है। तभी अचानक ही गोडसे ने मनु को धक्का दे दिया और अपने हाथों में छुपा रखी छोटी बेरेटा पिस्टल गांधी जी के सामने तान दी और देखते ही देखते गांधी जी के सीने पर एक के बाद एक 3 गोलियां दाग दी। 2 गोलियां बापू के शरीर से होती हुई बाहर निकल गई, जबकि एक गोली उनके शरीर में ही फंसकर रह गई और गांधी जी वहीं गिर पड़े। बता दें कि 30 जनवरी 1948 से पहले भी नाथूराम गोडसे ने बापू की हत्या के लिए मई 1934 और सितंबर 1944 में नाकाम कोशिशें की थी। गांधी जी से जुड़ा एक और किस्सा हम आपको बताते हैं जो बहुत ही रोचक है। mahatma gandhi और चार्ली चैपलिन एक दूसरे को नहीं जानते थे। गांधी जी को चार्ली चैपलिन के बारे में खास अंदाज़ा नहीं था, लेकिन चार्ली चैपलिन गांधी जी के बारे में जानते थे। दोनों की मुलाकात साल 1931 में हुई। आपको पता ही होगा कि चार्ली चैपलिन साइलेंट फिल्मों के दौर के एक सुपरस्टार के तौर से जाने जाते हैं। मुश्किल भरे बचपन बिताने के बाद सफलता को छूने वाले चार्ली चैपलिन 1931 तक दुनिया के सबसे लोकप्रिय फिल्म स्टार के तौर पर मशहूर हो चुके थे।
इस साल ही चार्ली चैपलिन की मुलाकात mahatma gandhi से हुई। ये तब हुआ जब mahatma gandhi लंदन में दूसरे गोलमेज सम्मेलन में शामिल होने पहुंचे थे। दक्षिण अफ्रीका से भारत लौटने के बाद वो पहली बार विदेशी दौरे पर गए थे। दरअसल पहले गोलमेज सम्मेलन में नाकामयाब होने के बाद वो कांग्रेस की तरफ से प्रतिनिधि बनकर आए थे। हालांकि असहयोग आंदोलन के प्रयोग के चलते दुनिया भर में गांधी का नाम हो चुका था। ये तब का दौर था जब मशीन, कलपुर्जे और कारखाने लोगों की जगह लेते जा रहे थे। mahatma gandhi इस बात से बेहद दुखी थे। वो इसलिए क्योंकि यूरोप में मशीनों के चलते लोग बेरोजगार हो रहे थे और यंत्र की तकनीक भारत में भी पैर पसार कर लोगों को बेरोजगार बना सकती थी। बता दें कि mahatma gandhi और चार्ली चैपलिन की मुलाकात उम्मीद के मुताबिक नहीं थी। दरअसल ये मुलाकात तब हुई जब गांधी सिनेमा को पसंद नहीं करते थे और उन्हें फिल्मी सितारों के बारे में ज़्यादा अंदाज़ा नहीं था। उन्होंने इस मीटिंग से पहले ये भी पूछ लिया था कि चार्ली चैपलिन कौन है। चार्ली चैपलिन को mahatma gandhi की विचारधारा के बारे में थोड़ा ही अंदाज़ा था। वो गांधी जी को चार्ली के बारे में कुछ भी अंदाज़ा नहीं था क्योंकि वो सिनेमा से दूर थे। इस मुलाकात में चार्ली चैपलिन ने गांधी से मशीनों को नापसंद करने की वजह के बारे में पूछा था। इस पर mahatma gandhi ने कहा कि मशीनों के चलते हमें इंग्लैंड पर आश्रित होना पड़ा था और इससे बाहर निकलने के लिए एक ही उपाय है कि हम मशीनरी से बनी चीज़ों को बॉयकॉट करना शुरू कर दें। लेकिन चार्ली चैपलिन भी कहीं ना कहीं गांधी जी की बातों से पूरी तरह सहमत नहीं थे। वो मानते थे कि प्रगति के लिए मशीनों का होना बेहद ज़रूरी है, लेकिन वो इस बात से इम्प्रेस थे कि गांधी जी अपने देश की फ्रीडम को लेकर किस हद तक जुटे हुए हैं। नाथूराम गोडसे ने गांधी जी की गोली मारकर हत्या कर दी, लेकिन बापू ने अपने देश के लिए जो योगदान दिया वो हमेशा के लिए इतिहास के पन्नों में अमर है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.